Hello friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और आज इस वीडियो में हम लोग वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का Part-8 करेंगे। इसके पहले के जितने भी वीडियोस हैं अप टू Part-7 वो सारे मैंने बना दिए हैं एंड वे सारे ही हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं। I hope आप सभी ने वो वीडियोस देख लिए होंगे। So now without wasting much time हम अपना आज का वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं और चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है place where animals are killed for food. ऐसी जगह जहाँ पे जानवरों को खाने के लिए मारा जाता है उसे क्या कहेंगे? तो हिंदी में इसे बोलते हैं कसाई खाना। अब हम ऑप्शंस देख लेते हैं। ऑप्शन ए है एब्डिकेशन। एब्डिकेशन का मतलब होता है टू फॉर्मली गिव अप, किसी को औपचारिक रूप से त्याग देना। Option B is abbot. Abbot मतलब हेड ऑफ अ मोनेस्ट्री, जो मठ होता है, मठ का अधिकारी, मठाधिकारी, उसे बोलते हैं abbot. Option C is abattoir. Abattoir मतलब कसाई खाना, वो जगह जहाँ पे एनिमल्स को मारा जाता है। Option D is abbreviation. Abbreviation मतलब shortened form of a word और फ्रेज, लघुरूप संक्षेप शब्द का, इसे बोलेंगे एब्रीविएशन। तो होप आपको सारे वर्ड्स क्लियर हैं। और यहाँ पे हमारा वन वर्ड सब्सटीट्यूशन हो जाएगा ऑप्शन सी एबेटॉयर। होप आपको ये चीज़ क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा वन वर्ड सब्सटीट्यूशन क्या होगा वो देखते हैं। तो ये हमारा क्वेश्चन है हेल्पर इन रॉन्ग डीड और क्राइम। गुनाह करने में या फिर गलत कामों में जो हमारी मदद करे उसे क्या कहेंगे? जो किसी अपराध को करने में हमारा साथ दे उसे क्या कहेंगे? हाँ, ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन ए दिया है एलियन। एलियन मतलब one who belongs to different country, गैर नागरिक, जो हमारी देश की नागरिकता जिसके पास ना हो वो दूसरे देश का हो, उसे बोलते हैं alien. Option B is accomplice. Accomplice मतलब सह अपराधी, जो किसी अपराध में हमारा साथ दे। Option C is alimony. Alimony मतलब allowance fixed after divorce to a wife, मतलब तलाक के बाद बीवी को जो अलाउंस दिया जाता है उसे बोलते हैं alimony. And option D is aggressor. Aggressor मतलब आक्रमणकर्ता, समवन हु अटैक्स फर्स्ट, जो पहले अटैक करता हो, जो पहले आक्रमण करता हो उसे बोलते हैं अग्रेसर। तो होप आपको सारे वर्ड्स के मीनिंग क्लियर है। और यहाँ पे हमारा वन वर्ड सब्सटीट्यूशन हो जाएगा हेल्पर इन रॉन्ग डीड और क्राइम का ऑप्शन बी अकॉम्प्लिस। तो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है हमारा, one who lives and works for the welfare of others. ऐसा इंसान जो दूसरों की मदद करता हो, दूसरों के वेलफेयर में काम करता हो, उसे बोलते हैं क्या? तो इसका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हम जानेंगे, उससे पहले हम ऑप्शंस को देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है एम्बीडेक्स्ट्रस। एम्बीडेक्स्ट्रस का मतलब होता है equally skillful with each hand, जो दोनों हाथों से निपुण हो उसे बोलेंगे ambidextrous. Option B is ambiguous. Ambiguous मतलब having more than one positive meaning, जो अस्पष्ट हो, जिसके दो अर्थ होते हो, उसे बोलते हैं ambiguous. Option C is amateur. Amateur मतलब गैर पेशेवर, लैकिंग प्रोफेशनल स्किल्स और expertise. And option D is altruist. Altruist मतलब परोपकारी, जो दूसरों के लिए काम करता है, दूसरों के हित के लिए काम करता है। तो यहाँ पे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी अल्ट्रुइस्ट, परोपकारी। ये ऑप्शन डी अल्ट्रुइस्ट, परोपकारी। होप आपको ये क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, one who loves and collects books. ऐसा इंसान जिसको किताबें बहुत पसंद हो और वो किताबों का कलेक्शन करता हो, मतलब किताबों का संग्रह करता हो, उसे क्या बोलेंगे? अब हम ऑप्शंस देखते हैं। पहला ऑप्शन है हमारा बेलिकोस। बेलिकोस मतलब a person who is fond of fighting, ऐसा इंसान जिसको लड़ने का बहुत शौक हो, लड़ाकू। Option B is belligerent. Belligerent मतलब इंगेज्ड इन वार और फाइट, युद्धरत। Option C is bibliophile. Bibliophile मतलब पुस्तक प्रेमी। And option D is biennial. Biennial मतलब which happens once in two years, द्विवर्षीय, जो दो साल में एक बार होता है वो होता है बाई एनियल। बाई एनुअल से कंफ्यूज मत करना इसे। बाई एनुअल का मतलब हो जाता है जो एक साल में दो बार हो, लेकिन बाई एनियल मतलब जो दो साल में एक बार हो। होप आपको मीनिंग क्लियर है इसका। अब इसका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो जाएगा ऑप्शन सी बिब्लियोफाइल। जिस इंसान को किताबें बहुत पसंद होती है वो किताबों को कलेक्ट करता है, बुक्स को कलेक्ट करके रखता है, जिसे बहुत किताबें पढ़ने का शौक होता है, उसे बोलते हैं बिब्लियोफाइल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, और यह क्वेश्चन है हमारा secret agreement for a fraudulent purpose. जब सीक्रेट हम एग्रीमेंट कर लें, कोई गुप्त समझौता कर लें, उसे क्या बोलेंगे? तब हम ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन ए दिया है कॉग्नेट। कॉग्नेट मतलब एक ही उत्पत्ति के, हैविंग सेम ओरिजिन, जिसका ओरिजिन सेम हो उसे बोलते हैं cognate. Option B is collision. Collision मतलब क्रैश, टक्कर होना, भिड़ंत होना। Option C is collusion. Collusion मतलब कॉन्स्पिरेसी, षड्यंत्र रचना, कपट संधि, इसे बोलते हैं हम लोग collusion. Option D is conflict. Conflict का मतलब होता है झगड़ा, विवाद, आर्ग्यूमेंट, फाइट। तो होप आपको सारे वर्ड्स के मीनिंग क्लियर है। और यहाँ पे हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो जाएगा ऑप्शन सी कोल्यूजन, क्योंकि कोल्यूजन का मतलब होता है कपट संधि।
कॉन्स्पिरेसी। तो होप आपको ये भी क्लियर है। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपके साथ कुछ वन वर्ड सब्सटीट्यूशन डिस्कस किए। होप आपको इन सभी के मीनिंग क्लियर होंगे और आपको वीडियो अच्छा भी लगा होगा। अगर स्टिल डाउट है तो आप वीडियो को रिपीट करके देख सकते हैं, और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ, और अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाएगी। फिर मिलेंगे कल एक नई एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.